पेड़ के एक खोखले में रहता था खरगोश परिवार। पापा खरगोश, मामा खरगोश और उनके तीन शरारती बच्चे, रिंकू, पिंकी और टिंकू, हमेशा खेलकूद में मस्त रहते थे। एक दिन जंगल में खेलते हुए टिंकू को एक छोटा सा गुलाबी जीव मिला। वो डर से रोने लगा। पिंकी और रिंकू दौड़कर आए और पूछा, टिंकू, हुआ क्या? टिंकू ने हिचकिचाते हुए बताया, मुझे एक अजीब जानवर मिला है। वो सुअर जैसा दिखता है, लेकिन बहुत छोटा है। पापा खरगोश वहां आए और ध्यान से उस छोटे जीव को देखा। ये तो एक सुअर का बच्चा लग रहा है, उन्होंने कहा। छोटा सुअर का बच्चा रो रहा था। मामा खरगोश को उस पर तरस आ गया। उन्होंने उसे गोद में लिया और धीरे से पुचकारा। रिंकू ने पूछा, हम इसका क्या करेंगे? पापा खरगोश ने कहा, इसका परिवार शायद कहीं खो गया होगा। फिलहाल ये हमारे साथ रहेगा। खरगोश परिवार ने छोटे सुअर का बच्चे का ख्याल रखना शुरू कर दिया। उन्होंने उसका नाम पिंकी रखा। पिंकी जल्दी ही खरगोश बच्चों से घुल मिल गया। वे सब साथ में खेलते, कूदते और जंगल की सैर पर जाते। कुछ दिनों बाद जंगल में रहने वाले दूसरे सुअरों को पिंकी की तलाश करते हुए देखा गया। खरगोश परिवार खुश हुआ कि पिंकी को उसका परिवार मिल गया। उन्होंने पिंकी को उसकी मां के पास ले जाकर विदा किया। भले ही थोड़े दुखी थे, लेकिन उन्हें ये खुशी भी थी कि पिंकी अब अपने परिवार के साथ था।